सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study पे। दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली वो डीएलएड द्वितीय सेमेस्टर प्रारंभिक शिक्षा की होने वाली, प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट अतिलघुत्तरीय One Liner Questions में आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ, जो आप सभी के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो कि प्रश्न दिया गया है कि विद्यालय विकास योजना क्या है। तो आपको बताना है कि विद्यालय विकास योजना क्या है, विद्यालय विकास योजना किसे कहते हैं। इस तरह से क-, किसी भी टाइप का आपको घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं हम लोग कि विद्यालय विकास योजना वर्तमान स्थिति के सापेक्ष विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार लाने की एक योजना है। दूसरा क्वेश्चन हमारा जो साथियों बनता है वो बनता है कि मीना मंच का गठन क्यों किया गया है। तो जो मीना मंच है उसका गठन किया गया था उत्तर प्रदेश राज्य परियोजना परिषद द्वारा प्रदेश में बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक जनपद में उच्च प्राथमिक स्तर पर मीना मंच का गठन किया गया है और इसका गठन ने, नेपेजल नेशनल प्रोग्राम जिसे कहा गया है, यानी कि दोस्तों N P E G E L, N P E G E L, ठीक है, यानी national programme of education for girls at elementary level के अंतर्गत रखा गया है दोस्तों। अब यहीं पर हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि मीना मंच क्या होता है, यानी मीना मंच के उद्देश्य कौन-कौन से हैं। तो मीना मंच के उद्देश्य, फर्स्ट उद्देश्य इसका हो जाता है कि बालकों की या बालिकाओं की अभिव्यक्ति क्षमता, यानी बालिकाओं की जो अभिव्यक्ति क्षमता है ये उद्देश्य हो जाता है। नेतृत्व तथा सहयोग की भावना का विकास थर्ड नंबर हो जाता है बालिकाओं को शिक्षा से जोड़ना। चौथा नंबर हो जाएगा रचनात्मक लेखन तथा चिंतन की आदत। पांचवा नंबर हो जाएगा विभिन्न जीवन कौशलों का विकास। छठा नंबर हो जाएगा बाल एवं महिला अधिकारों का ज्ञान, ये हो जाता है दोस्तों। उसके बाद सातवां नंबर हो जाता है कि बाल विवाह की रोकथाम और बचत हेतु तो प्रोत्साहन, ये हो जाएंगे दोस्तों मीना मंच के उद्देश्य। मीना मंच के यहाँ पर आठ उद्देश्य हैं, लेकिन अगर आप इसमें से पाँच छः सात तक लिख देते हैं तब भी आपको पूरे के पूरे नंबर दिए जाएंगे दोस्तों, एक भी नंबर नहीं कट किया जाएगा। यहीं पर अगर अगल-, अगर हम अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, जो कि अगला प्रश्न दिया गया है कि अभिभावक शिक्षक संघ की बैठक कब होनी आवश्यक है, तो प्रत्येक माह में शनिवार या रविवार को, प्रत्येक माह के शनिवार को, या फिर दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं हम लोग रविवार को, यानी कि यही दो हैं दिन जो अभिभावक शिक्षक संघ की बैठक होनी चाहिए। ठीक है साथियों, अभी मैं आपको बता दूं ये जो पीडीएफ है आपको ये टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएगी। सभी साथी इस पीडीएफ को टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेंगे सभी साथी, ठीक है, सभी साथी इसको डाउनलोड कर लेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए। और जो भी साथी चैनल पर नए हैं, अगर अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके परिवार का हिस्सा जरूर से ज़रूर बन जाएंगे। साथ में दोस्तों यहाँ पर सभी साथी वीडियो को लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे। जैसा कि आपको पता है दोस्तों बहुत ज़्यादा कम टाइम बचा हुआ है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कम टाइम बचा हुआ है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं कि जेंडर संवेदीकरण से क्या आशय है। तो जेंडर संवेदीकरण से आशय है कि हम अपनी रूढ़िवादी सोच को नहीं बदल पाए हैं। परिवार में बालक को अधिक महत्व दिया जाता है, बालिकाओं की अपेक्षा बालक की पढ़ाई, खान पान पर विशेष ध्यान दिया जाता है। यही जेंडर संवेदीकरण है। यही जेंडर क्या है, संवेदीकरण है। अगला प्रश्न हो जाएगा कि लिंग भेद के मुख्य कारण लिखिए। तो इसके प्रमुख कारण कौन-कौन से हो जाएंगे। पहला हो जाएगा कि बालिकाओं को वंश का वाहक न समझना, ठीक है, लिंग भेद में यही कारण हो जाएगा। फर्स्ट हो जाएगा बालिकाओं को वंश का, यानी वंश का दोस्तों कि वाहक ना समझना कि हाँ बालिकाएं हैं तो हमारी क्या होगा, वंश में वृद्धि होगी, ऐसा नहीं समझना है। साथ में दूसरा हो जाएगा हमारे छोटी उम्र में विवाह, छोटी उम्र में विवाह। तीसरा हो जाएगा घरेलू कार्यों की जिम्मेदारी, घरेलू कार्यों की जिम्मेदारी, छोटे बच्चों की घर में देखभाल, अभिभावकों की आर्थिक तंगी, बालिकाओं के लिए उदासीनता एवं अपेक्षा। ये हो जाते हैं दोस्तों लिंग भेद के मुख्य कारण। अगला हो जाएगा हमारा, यानी कि जैसे यहाँ पर देखिए घर की जो देखभाल या फिर आप लोग कह लीजिए कि आर्थिक तंगी जो होती है कि यहाँ पर अगर लड़की नहीं होती, लड़का होता हमारा तो ये थोड़ा सा कहीं पर कमाता वमाता पैसे वैसे लाता, तो ये सबसे ज़्यादा होता है लिंग भेद में, ठीक है। लड़का होता तो हमारा कुल वंश चलाता, लड़कियां कुल वंश कहाँ चला पाएंगे। तो इस तरह के जो भेदभाव होते हैं साथियों, ठीक है, तो इनको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगला हम यहाँ पर प्रश्न की बात कर लेते हैं कि विद्यालय अभिलेखों का महत्व लिखिए। तो अभिलेखों के आधार पर ही विभाग द्वारा मांगी गई सूचनाओं को भेजा जाता है और अभिलेखों के माध्यम से योजनाओं की प्रगति आख्या प्रस्तुत की जाती है। भावी योजनाओं के निर्णय में सहायक, भावी योजनाओं के निर्णय में सहायक भी होते हैं। अगले प्रश्न की यहाँ पर बात कर लेते हैं कि श्री एन जनार्दन रेड्डी ने अपनी रिपोर्ट कब पेश की। तो अपनी रिपोर्ट उन्होंने कब पेश की थी? तो उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति की समीक्षा के लिए गठित समिति के अध्यक्ष आंध्र प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री एन जनार्दन रेड्डी की अध्यक्षता में 22 जनवरी उन्नीस को समिति ने अपनी रिपोर्ट पेश की थी। अब यहीं पर अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, हंटर कमीशन को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो हंटर कमीशन को भारतीय शिक्षा आयोग अठारह के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न हमारा हो जाएगा साथियों कि उच्च प्राथमिक, जी हाँ साथियों क्या हो जाएगा, उच्च प्राथमिक विद्यालयों में मिड डे मील कब प्रारंभ हुआ था? तो कब हुआ मिड डे मील प्रारंभ? तो वर्ष 2007 में जो था वो उच्च विद्यालयों में, उच्च प्राथमिक विद्यालयों में mid day mid day meal का प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कि बहुत इंपॉर्टेंट ये भी साथियों क्वेश्चन है कि सर्व शिक्षा अभियान संचालित किए जाने के क्या उद्देश्य हैं? तो निम्न उद्देश्य इसके पहला हो जाएगा कि वर्ष 2003 तक प्राथमिक विद्यालयों, शिक्षा गारंटी केंद्रों, वैकल्पिक और विद्यालय शिविर में सभी बच्चों को प्रवेश कराना। दूसरा हो जाएगा सन 2007 तक सभी बच्चे कक्षा पाँच तक की प्राथमिक शिक्षा पूरी कर लें। थर्ड नंबर हो जाएगा हमारा यहाँ पर कि सन 2010, जी हाँ साथियों सन 2010 तक सभी बच्चे कक्षा आठ तक की पूर्ण शिक्षा पूर्ण कर लें। ठीक है, कक्षा आठ तक की शिक्षा पूर्ण कर लें। अब यहाँ से दोस्तों हमारा अगला प्रश्न बनता है, वो बनता है कि सर्व शिक्षा अभियान का प्रमुख लक्ष्य था। तो सर्व शिक्षा अभियान का प्रमुख लक्ष्य जो था यानी सभी बच्चे 2005 तक 2005 तक स्कूल शिक्षा गारंटी केंद्र वैकल या वैकल्पिक विद्यालयों में दाखिला, स्कूलों में वापस लौटे शिविर यानी बैक टू स्कूल कैंप में हों। अगला हो जाएगा हमारा दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन कि अपव्यय का अर्थ बताइए, यानी अपव्यय का अर्थ, अपव्यय का शाब्दिक अर्थ है व्यर्थता अथवा फिजूल खर्ची। ठीक है, फिजूल खर्ची। शिक्षा में अपव्यय का प्रयोग इसी अर्थ में किया जाता है जब कोई बालक किसी कक्षा या पाठ्यक्रम में दाखिला विद्यालय लेने के पश्चात उसे पूरा किए बिना बीच में छोड़ देता है तो उसे अपव्यय, मतलब कि अगर आपने क्लास टेंथ में लिया एडमिशन, सारी प्रक्रिया आपने कराई, एग्ज़ामिनेशन फॉर्म भी भरे गए, बीच में आप लोगों ने स्कूल को छोड़ दिया या फिर आपने एग्ज़ाम्स को नहीं दिया, तो दोस्तों जो आपकी फ़ीस है या फिर आपने कुछ भी पैसा लगाया हुआ है तो वो सारा का सारा दोस्तों क्या हो जाएगा, वो सारा का सारा व्यय खर्च हो जाएगा, यानी अपव्यय हो जाएगा। क्लियर हो जाएगा। अब यहीं से दोस्तों हम अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, यानी अवरोधन का अर्थ बताइए। तो अवरोधन का अर्थ, अवरोधन का शाब्दिक अर्थ है अवरोधन अथवा रुकावट आ जाना, यानी इसे इस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है कि जब कोई बालक एक निश्चित समय के पाठ्यक्रम को उससे अधिक समय में पूरा करता है तो उसे अवरोधन कहा जाता है। यानी छात्र के अध्ययन क्रम में रुकावट आ जाती है। भारत में इसे और इसे ओ, इस ओर क्या बोलते हैं, हींग कमेटी ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनतीस में हमारा ध्यान आकर्षित किया। यानी हींग कमेटी के अनुसार अवरोधन से हमारा तात्पर्य है कि किसी बच्चे का निम्न कक्षा में एक से अधिक वर्ष तक रोके जाने से। यानी कि दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा अवरोधन यहाँ पर ये होता है, रुकावट ये आती है कि अगर आप क्लास एट्थ में कोई बच्चा है, फर्स्ट में कोई बच्चा है, तो अगर आप उसको एक साल पढ़ाएंगे, दो साल तक, तीन साल तक उसी कक्षा में रोके रहेंगे कि हाँ परिपक्व हो जाए, अच्छा सा पढ़ने लिखने में हो जाए, तो दोस्तों यहीं पर होता है, क्या होता है, अवरोधन का कार्य। अगर आप दो साल रोकेंगे उसको तो एक साल वो लेट हो जाएगा, यानी अवरोध उत्पन्न होगा। क्लियर, यही होता है हमारा। अब यहीं पर दोस्तों हम अगर बात कर लेते हैं कि निम्न योजनाओं के पूरे नाम बताइए, निम्न योजनाओं के पूरे नाम बताइए, यानी ओ बी, स्पॉट और डी पी ई पी या N P E G E L. तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला जो हो जाएगा हमारा ओ बी यानी ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड हो जाएगा। क्लियर, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा एस ओ पी टी यानी special orientation programme for teacher. उसके बाद हो जाएगा डी पी ई पी यानी district primary education programme, N P E G E L national programme of education for girls at at elementary level. ये हो जाएंगे इसके दोस्तों पूरे नाम। लिखने को आते हैं, आप लोग अच्छे से इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, तैयार भी कर लीजिएगा, नहीं तो पीडीएफ तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड हो जाएगी। जो भी साथी टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किए हैं टेलीग्राम को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या सभी साथी जाकर सर्च कर सकते हो HiFi Study 94 टेलीग्राम पे, वहाँ पर ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। क्लियर। अब यहाँ से दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि भारत एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र यानी समवर्ती सूची में दिए गए विषयों पर नीति एवं कानून बनाने का अधिकार किस सरकार को है। 2016 में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है दोस्तों, यहाँ पर लगातार 2016 में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ हो जाएगा दोस्तों केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों का है, यानी भारत एक, भारत के एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र की घोषणा का उल्लेख कहाँ पर है, ये भी 2016 में पूछा गया। तो संविधान के बयालीसवें संशोधन में है, संविधान के बयालीसवें संशोधन में है। अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा कि ईस्ट इंडिया कंपनी यानी ईस्ट इंडिया के आज्ञा पत्र का पुनरावर्तन किसने, किसके द्वारा किया जाता था। 2016 में पूछा गया तो कंपनी के आज्ञा पत्र का 20 वर्ष के पश्चात ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा पुनरावर्तन, पुनरावर्तन किया जाता था। अब यहीं पर अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं हम लोग। दिया गया है कि मैकाले शिक्षा द्वारा भारत में किस प्रकार का वर्ग तैयार करना चाहता था। मैकाले शिक्षा द्वारा भारत में किस प्रकार का वर्ग तैयार करना चाहता था, ये भी 2016 में पूछा गया है। यानी मैकाले ने अपने विवरण पत्र में लिखा था कि हमें भारत में एक ऐसा वर्ग बनाना चाहिए जो रक्त और वर्ण में भारतीय किंतु रुचियों, नैतिक आदर्शों और बुद्धि में अंग्रेज हों। यानी इस बात से यही स्पष्ट होता है कि मैकाले भारत में ऐसा वर्ग, बाबू वर्ग उत्पन्न करना चाहता था जो पश्चा-, जो पश्चात सभा, सभ्यता का उपवा-, उपासक और ब्रिटिश शासन का भक्त बनकर अंग्रेजी राज्य की जड़ें मजबूत करने में सरकारी मदद कर सके। अब यहीं पर अगर हम अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो यानी वुड के आदेश पत्र में शिक्षा का माध्यम क्या निर्धारित किया गया था? 2016 में पूछा गया है अंग्रेजी तथा भारतीय भाषाएं, यानी यशपाल समिति की अध्यक्षता में गठित समिति का उद्देश्य क्या था? 2016 में पूछा गया है, यानी अधिगम की गुणवत्ता में सुधार करते हुए सभी स्तरों के स्कूली छात्रों, विशेषकर छोटे छात्रों पर पढ़ाई के बोझ को कम करने के उपायों की सलाह उपायों के बारे में सलाह देना, यानी ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के विद्यालयों को कौन सी सुविधाएं प्रदान की गई हैं? 2016 में ये भी पूछा गया है। तो यहाँ हो जाएगा दोस्तों कि इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक विद्यालयों को निम्नलिखित वस्तुएं दी जाती हैं। निम्नलिखित वस्तुएं दी जाती हैं, कौन-कौन सी दी जाती हैं, आइए हम लोग देखते हैं। पहला हो जाएगा शिक्षक उपकरण, क्लियर। शिक्षक उपकरण यानी कि पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम शिक्षक संदर्भिक संदर्शिका पाठ्य पुस्तक। दूसरा हो जाएगा हमारा कक्षा शिक्षण सामग्री यानी मानचित्र, ग्लोब चार्ट इत्यादि आ जाएंगे इसके अंतर्गत। उसके बाद हो जाएगा खेल सामग्री व खिलौने, उसके बाद विज्ञान किट, लघु यंत्र किट यानी पेंच प्लास, पेंचकस प्लास ये हो जाएगा। उसके बाद श्रव्य उपकरण जैसे कि रेडियो हो जाएगा जो सुनने वाले होते हैं यानी पुस्तक, और हो जाएगा हमारा कि पुस्तकालय हेतु पुस्तकें, विद्यालय घंटी, संगीत उपकरण, ढोलक, तबला, हारमोनियम। उसके बाद शिक्षक के पास आकस्मिक खर्च हेतु धन, उसके बाद कक्षा कक्षा, उसके बाद शौचालय, चटाई और कुर्सी शिक्षकों के लिए और ब्लैक बोर्ड, क्लियर, ये हो जाता है दोस्तों। इस योजना के अंतर्गत विद्यालय में निम्नलिखित वस्तुएं दी जाती हैं। अब यहीं पर बात कर लेते हैं दोस्तों कि पी मोस्ट, पी मोस्ट का पूरा नाम अंग्रेजी में लिखिए, यानी पी मोस्ट का पूरा नाम क्या हो जाएगा? Programme of mass orientation for school teachers हो जाएगा, ठीक है, स्कूल टीचर्स हो जाएगा। अगला हो जाएगा हमारा कि प्रथम चरण में डीपीईपी देश के किन राज्यों में लागू की गई? 2016 में लागू की गई थी। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर कि सात राज्यों के बयालीस जनपदों में प्रथम चरण में चयनित सात राज्य मध्य प्रदेश, असम, हरियाणा, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु एवं केरल, ये हो जाएंगे। नेक्स्ट हम प्रश्न की बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों कि ड्रॉप आउट के संदर्भ में डीपीईपी का क्या उद्देश्य था? 2016 में पूछा गया है। तो ड्रॉप आउट की दर को 10% कम तक कम करना तथा धारण क्षमता को 90% तक बढ़ाना, यानी ई सी सी ई शब्द संक्षेप का अंग्रेजी में पूरा नाम लिखो, 2016 में पूछा गया है दोस्तों यहाँ पर कि early early childhood care and education. Next प्रश्न हमारा हो जाएगा कि प्रथम चरण में मध्याह्न भोजन योजना प्रदेश के कितने जनपदों एवं कितने विकास खंडों में लागू की गई थी? 2016 में ये दोस्तों पूछा भी गया है। तो अड़तीस जिलों में दो सौ विकास खंड विकास खंडों में ये लागू की गई थी दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा आज आप थोड़ा सा मुझे बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन आप लोग मैनेज कर लीजिए क्योंकि थोड़ी सी तबीयत जो है दोस्तों वो सही नहीं है, ठीक है। तबीयत सही नहीं है इसी वजह से थोड़ा सा बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। और जो भी साथियों को समझ में नहीं आ रहा है वो पीडीएफ ज़रूर से ज़रूर सभी साथी प्रोवाइड कर लेंगे। टेलीग्राम को ज्वाइन करके टेलीग्राम को ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड करके आप लोग ज्वाइन करके पीडीएफ को ज़रूर से ज़रूर ले लेंगे। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं यहाँ पर कि एनसीईआरटी के प्रमुख कार्य बताइए। तो एनसीईआरटी यानी अनुसंधान एवं नवाचार और आदर्श पाठ्यक्रम, राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान और अध्यापक शिक्षा, विशेष शिक्षा और विस्तार सेवा। अगले प्रश्न की यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं हम लोग 2016 में पूछा भी गया है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मोक्ष विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो 20 सितंबर 1985 को हुई थी। अगला प्रश्न हो जाएगा कलकत्ता मद्रास सॉरी एक मिनट, कलकत्ता मदरसा एवं बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना किस उद्देश्य से की गई थी? 2016 में ये भी पूछा गया है। तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कि कलकत्ता मदरसे की स्थापना का मुख्य उद्देश्य इस्लाम धर्म तथा मुस्लिम कानूनों की शिक्षा देकर अंग्रेज न्यायाधीश के लिए मुस्लिम सलाहकार तैयार करना था। यानी बनारस संस्कृत विद्यालय की स्थापना का उद्देश्य मनुस्मृति पर आधारित हिंदू कानूनों की शिक्षा देकर अंग्रेज न्यायाधीशों के हिंदू सलाहकार तैयार करना। तो दोस्तों ये थे आप सभी के very very most important question. सभी साथी पीडीएफ जरूर जरूर ले लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में अपने दोस्तों के इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे। वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तब तक के लिए thank you so, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो के साथ।